Hello everyone, this is Rahul Vishwakarma. So इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं Cloud Computing. ऑलराइट, तो Cloud Computing नाम सुन के आपके दिमाग में क्या आता है? मैं बताऊं, मेरे दिमाग में पहली बार जब Cloud Computing सुना तो मुझे लगा कि हम इंसानों ने ऐसी टेक्नोलॉजी डेवलप की है कि हम लोग अब बादल के अंदर, क्लाउड के अंदर डेटा स्टोर कर सकते हैं। क्या आपके दिमाग में भी ऐसा आया था? तो कमेंट करके बताओ। तो देखो, एक्चुअली जब मैंने पढ़ा Cloud Computing के बारे में तो मुझे पता चला यार ये तो सही चीज़ है, बट ऐसा कुछ नहीं होता कि बादल के अंदर डेटा स्टोर किया जाता है। Cloud Computing यानी कि ऑन डिमांड आप कोई भी सर्विस, एप्लीकेशन या Infrastructure कहीं से भी इंटरनेट के थ्रू एक्सेस कर सकते हो। अब इसका जो बेस्ट एग्जांपल मैं आपको देता हूँ, देखो सपोज आपका जो फ़ोन है, सपोज कि आपका जो फ़ोन है उसके अंदर बहुत सारे फ़ोटोज़ होते हैं, राइट। अब उन फ़ोटोज़ को सपोज आपने कहीं स्टोर, अपने फ़ोन में ही रखा है और कहीं नहीं रखा है। अब आपका फ़ोन गलती से गुम गया, किसी ने चुरा लिया या कहीं छूट गया, तो आप क्या करोगे? आपकी गर्लफ्रेंड की फ़ोटो, आपके फैमिली की फ़ोटो, आपके दोस्तों की फ़ोटो सारा चले गया, दो तीन साल की मेमोरी सब उस फ़ोन के साथ चली जाएगी, राइट। तो इसका सॉल्यूशन क्या है? इसका सॉल्यूशन आपको पता है। आप क्या करोगे, अपने फ़ोटोज़ को कहाँ पे रख दोगे? कोई ड्राइव में स्टोर करके रख, रख दोगे, राइट। जब चाहिए आप ड्राइव कनेक्ट करोगे और ले लोगे। बट ड्राइव में कनेक्ट करने का प्रॉब्लम ये है कि सपोज़ आपका ड्राइव ख़राब हो गया, या फिर सपोज़ आपने अपनी ड्राइव घर पे रखी है बट आप अभी दूसरे कहीं स्टेट में या कहीं घूमने गए हो, तो वहाँ पे हर जगह आपको ड्राइव लेके घूमना पड़ेगा, राइट। दूसरा सॉल्यूशन क्या है? दूसरा सॉल्यूशन है गूगल फोटोज़, राइट। आप क्या करोगे, अपने फोटोज़ सब गूगल के ऊपर रख दोगे। गूगल फोटोज़ करके एप्लीकेशन आता है, सारा फोटोज़ वहाँ पे आपने डाल दिया। अब आप अपने फ़ोन से सारा फ़ोटो डिलीट कर दो या फिर आपका फ़ोन गुम भी जाएगा, आपको प्रॉब्लम नहीं है। नेक्स्ट टाइम आपको नया फ़ोन लेना है और उसके अंदर सिर्फ गूगल लॉगिन करना है, जीमेल लॉगिन करना है और गूगल फ़ोटोज़ में जाना है, आपके सारे फ़ोटोज़ वहाँ पे मिल जाएंगे, राइट। तो ये था Cloud Computing का बेस्ट एग्जाम्पल। गूगल फोटोज़ क्या है? क्लाउड स्टोरेज है। गूगल ड्राइव क्या है? वो भी क्या है? क्लाउड स्टोरेज है। ये दोनों जो एप्लीकेशन मैंने बताया ये Cloud Computing का एग्जाम्पल है, ये दोनों क्लाउड स्टोरेज है। यानी कि आप ऑन डिमांड इंटरनेट के थ्रू कोई भी डिवाइस है, चाहे फ़ोन हो, चाहे लैपटॉप हो, चाहे कंप्यूटर है, कहीं से भी अपने फोटोज़ कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो, राइट। तो इसलिए Cloud Computing यानी कि ऑन डिमांड कोई भी सर्विस, कोई भी एप्लीकेशन, कोई भी प्लेटफॉर्म या कोई भी Infrastructure आप एक्सेस कर सकते हो। किसके थ्रू? Cloud Computing के थ्रू, ठीक है। I hope आपको ये चीज़ समझ में आ गया, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट। अब देखो Cloud Computing के कुछ प्रोवाइडर्स हैं, क्लाउड प्रोवाइडर्स बोला जाता है। जैसे यहाँ पे देखो ए डब्ल्यू एस बहुत ही फेमस है, अमेजॉन वेब सर्विसेज, आपने नाम सुना रहेगा, ठीक है। ए डब्ल्यू एस बहुत ही फेमस क्लाउड प्रोवाइडर है। फिर एजोर है, ये माइक्रोसॉफ्ट का है। फिर गूगल क्लाउड है, ठीक है, अलीबाबा क्लाउड, ऐसे बहुत सारे आप देखोगे मैंने यहाँ पे लोगो डाल के रखा है। ये सारे क्या है, क्लाउड प्रोवाइडर। अब ये टॉप टेन है, उसके अलावा भी बहुत सारे क्लाउड प्रोवाइडर आपको मिल जाएंगे, ठीक है।
अब next topic is models of cloud computing, ठीक है। तो तीन मॉडल होते हैं Cloud Computing के। पहला होता है Infrastructure as a service, जिसको IaaS बोलते हैं, platform as a service PaaS PaaS बोलते हैं, इसके बाद software as a service SaaS बोलते हैं, ठीक है। कभी कभी एग्जाम में पूछा पूछता है टाइप्स ऑफ Cloud Computing, तो टाइप्स ऑफ Cloud Computing अलग है, that is private, public, hybrid, वो हम पढ़ेंगे आगे। तो एग्जाम में याद रखना ये मॉडल्स है जो infrastructure as a service, platform as a service, soft और Software as a service, ये सब क्या है, मॉडल्स है, ठीक है। इसको टाइप में लिख के मत आना, याद रखना। Models of Cloud Computing में पहला है Infrastructure as a service. तो पहले देखते हैं Infrastructure as a service, इसके लिए एक एग्जाम्पल लेते हैं, ठीक है। अब देखो, सपोज करो आप मुंबई आए, मुंबई में आए, आप एक दो महीने के लिए जॉब के लिए आए हो, ठीक है, आपका ट्रांसफर हुआ है या आपकी कंपनी ने एक दो महीने के लिए आपको मुंबई में भेजा है। अब मुंबई में आए तो आपको किन चीज़ों की जरूरत पड़ेगी? रोटी, कपड़ा, मकान और इंटरनेट, राइट। तो चलो रोटी का तो आप व्यवस्था कर लोगे, कहीं भंडारा वंडारे में खा लोगे, कपड़ा तो आप लेके ही आओगे, ठीक है, या शॉपिंग कर लोगे इधर उधर से। मकान कहाँ से लाओगे? फुटपाथ पे सोओगे? मत सोना, सलमान खान से बच के रहना फिर, ठीक है। तो फुटपाथ पे तो सो नहीं सकते, तो दूसरा ऑप्शन क्या है, आप रेंट पे घर लोगे। अब दो महीने के लिए आए हो तो आप घर तो खरीदोगे नहीं, बराबर, तो उसके लिए क्या लोगे, रेंट पे घर लोगे। अब जो रेंट पे घर मिलेगा वो क्या रहेगा, पूरा खाली रहेगा ना, आपको उसमें बेड रहेगा ना टीवी रहेगा ना सोफा रहेगा ना वॉशिंग मशीन, कुछ भी नहीं रहेगा, सिर्फ आपको खाली घर मिलेगा, आपको सब लेके आना है, आपको सब खरीदना अपने आप से। तो इसे ही बोला जाता है infrastructure as a service. Suppose जो नई नई कंपनीज, जो स्टार्टअप, छोटी छोटी कंपनीज बनती हैं, जो स्टार्ट होती हैं, वो उनके पास इतनी फंडिंग नहीं होती स्टार्टिंग में, इतने पैसे नहीं होते, और वो स्टार्टअप चलेगा कि नहीं वो उनको भी नहीं पता होता है, ठीक है। तो प्रॉब्लम ये होता है कि वो स्टार्टिंग में ही पूरा Infrastructure यानी कि सर्वर, पीसी, लैपटॉप सब एक साथ खरीदेंगे तो उनको बहुत महंगा पड़ेगा। आगे जाके एक दो महीने में अगर उनकी एक साल में कंपनी बंद होती है तो वो सारा चीज़ उनको घाटा सहना पड़ेगा, ठीक है। तो उसके लिए यहाँ पे आता है Infrastructure as a service. यहाँ पे क्या होता है, आप जो पूरा Infrastructure होता है वो रेंट पे ले सकते हो थ्रू क्लाउड, ठीक है। Infrastructure यानी कि आप स्टोरेज स्पेस ले सकते हो क्लाउड के थ्रू, ठीक है। जैसे मैंने गूगल क्लाउड बोला, वैसे ही बड़े बड़े सर्वर्स आप खरीद सकते हो क्लाउड के थ्रू, नेटवर्किंग या कोई और चीज़ें, Computing के जितनी भी सर्विसेज आप क्लाउड के थ्रू, तो Infrastructure में आप स्टोरेज खरीद सकते हो, सर्वर खरीद सकते हो, ठीक है। बाकी का जो आपका डेटा रहेगा, आपके सॉफ्टवेयर्स रहेंगे, ठीक है, ये सब चीज़ आपको उसके अंदर इंस्टॉल करना है, आपके अंदर डालना, आपको उसके अंदर इंस्टॉल करना है। फॉर एग्जांपल जैसे आपने रेंट पे घर लिया तो आपने आपको सोफा, टीवी ये सब आपको लाना है, ठीक है। वैसे ही ये सिर्फ आपको स्टोरेज देगा, ये सिर्फ आपको एक प्लेटफॉर्म देगा, यानी कि आपको सर्वर देगा। यानी कि सपोज लो आपको एक कंप्यूटर आप खरीदते हो तो उसमें सीपीयू, मॉनिटर ये सब खरीदते हो ना, तो वैसे समझ लो कि ये सारी चीज़ें आपको देगा। बाकी आपको ऑपरेटिंग सिस्टम, विंडोज़, मैक क्या डालना है वो आप डिसाइड करोगे। ऑलराइट, तो ये हो गया Infrastructure as a service. अब इसके फीचर्स क्या है? फीचर क्या है कि यहाँ पे हार्डवेयर आपको परचेस करने की जरूरत नहीं है। आप क्या करोगे, रेंट पे लोगे क्लाउड के थ्रू, जो क्लाउड प्रोवाइडर होंगे उनसे रेंट पे लोगे, ठीक है। जितना आपको चाहिए उतना आप उसमें ले सकते हो, मतलब आपके यूजर्स बढ़ते जाएंगे, आप उसको स्केल करते जाओ, बोलोगे और मुझे सर्वर चाहिए, उसका जितना पैसा पे करोगे उतना वो सर्वर का स्पेस बढ़ाते जाएगा, ठीक है। यानी कि infrastructure is scalable depending on processing and storage need, जितना आपको चाहिए उसके हिसाब से वो स्केल होते जाएगा, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसमें आपको फायदा ये होगा कि आपका कॉस्ट बाय नहीं करना पड़ेगा, यानी कि अगर आपको कल को जाके आपकी कंपनी बंद होती है, ठीक है, तो वो आपको, आपको क्या है, ये तो आपने रेंट पे लिया है, राइट, आप छोड़ के जा सकते हो उसको। उसके बाद आपको मेंटेन नहीं करना पड़ेगा। जैसे कि आपने रेंट पे घर लेते हो तो उसका जो कोई प्लम्बर का काम है या कुछ भी है पेंटिंग वेंटिंग का, तो ओनर करवाता है, आपको उसको, आपको उसका तकलीफ लेने की जरूरत नहीं है, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तो इसी सर्वर ये सब का मेंटेनेंस का काम भी कौन करेगा, जो भी क्लाउड प्रोवाइडर रहेगा, ठीक है। जैसे कि अमेजॉन वेब सर्विसेज मैंने बोला, ए डब्ल्यू एस, एजोर और गूगल क्लाउड, ये तीन बहुत ही फेमस है, ठीक है। फिर इसके बाद आता है Platform as a service, इसे बोलते हैं पास, ठीक है, क्या बोलते हैं, PaaS, platform as a service. इसमें क्या होता है, इसमें सपोज आपने घर रेंट पे लिया, सब कुछ खाली, कुछ नहीं उसके अंदर, आपको खाना बनाना है। अब खाना बनाने के लिए आपको बर्तन चाहिए, स्टोव चाहिए, गैस चूल्हा चाहिए या फिर गैस सिलेंडर चाहिए। तो ये सब चीज़ें आप दो महीने के लिए आए हो, उसके लिए खरीदोगे नहीं ना। आप देखोगे क्या ये सारी चीज़ें भी रेंट पे मिल सकती है, तो इसको बोले थे Platform as a service, ठीक है। आपको मान लो कि कोई गेम डेवलप करना है, गेम डेवलपमेंट करने के लिए आपको थ्री डी मॉडलिंग के लिए सॉफ्टवेयर चाहिए और गेम डेवलपमेंट की जो सॉफ्टवेयर अलग अलग आते हैं, बहुत सारे बड़े बड़े सॉफ्टवेयर आपको खरीदने पड़ेंगे, राइट। तो उस तो ये सारे सॉफ्टवेयर बहुत महंगे आते हैं, इनिशियली आप ये सब चीज़ें नहीं खरीद सकते, राइट। तो उसके लिए भी आप यहाँ पे पास का यूज़ कर सकते हो, Platform as a service, ठीक है। ये आपको प्रो, आपको क्या करेगा, सारा रिसोर्सेज देगा, आपको कुछ भी अगर डेवलप करना है, उसको होस्ट करना है, यानी कि उसको पब्लिश करना है गेम को, ये सारा रिसोर्स आपको देगा, ऑलराइट। जैसे Infrastructure में सिर्फ आपको हार्डवेयर मिल रहा था, बट यहाँ पे प्लेटफॉर्म में आपको ऑपरेटिंग सिस्टम ये सब इंस्टॉल करके मिलेगा, आपको सिर्फ यूज़ करना है। बट इसमें अंदर अगर उसने विंडोज़ डाल के दिया तो विंडोज़ ही मिलेगा, आपको चेंज नहीं करना है। फॉर एग्जाम्पल आपने पीजी का नाम सुनेगा, पेइंग गेस्ट, ठीक है। पेइंग गेस्ट में क्या होता है, आपको घर के साथ साथ सामान भी मिलता है, आपको सिर्फ आके रहना होता है उसके अंदर, ठीक है। तो ये था इसके की फीचर्स क्या है। इसमें भी आपको पहला तो कुछ कुछ भी बाय नहीं करना पड़ता है, ये आपको सिर्फ क्लाउड प्रोवाइडर से मिल जाता है, सारे टूल्स डेवलप एंड होस्ट के लिए सब कुछ मिल जाता है। जैसे आप गेम बना रहे हो तो सब कुछ आपको मिल जाएगा, आपको सिर्फ क्या करना है, डेवलपमेंट पे फोकस करना है, ठीक है। आपको सिर्फ डेवलपमेंट पे फोकस करना है, आपको ये नहीं देखना कि रैम कम है या फिर हार्ड ड्राइव कम है, ये सब चीज़ें आप ऑन डिमांड जो भी क्लाउड प्रोवाइडर उसको बोल सकते हो बढ़ाने के लिए, उसके हिसाब से आप पे कर सकते हो उसको, ठीक है। ये क्या क्या मैनेज करता है, सिक्योरिटी यानी कि कोई भी हैक ना कर दे, ऑपरेटिंग सिस्टम भी क्लाउड प्रोवाइडर मैनेज करता है, सर्वर सॉफ्टवेयर ये भी क्या करता है, क्लाउड मैनेज करता है।
उसके बाद बैकअप्स, आपका डेटा लॉस ना हो जाए, ठीक है, इसका भी जिम्मेदारी कौन, किसका है, क्लाउड प्रोवाइडर का है। ओके, इसका फ़ायदा ये होता है कि ये सब चीज़ें इंटरनेट पे होती है, सब चीज़ें सर्वर पे होती है और सब कुछ इंटरनेट के थ्रू कनेक्टेड होती है। आपकी टीम, आपके टीम मेंबर्स कहीं से भी कभी भी काम कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद last is software as a service, यानी कि इसको बोलते हैं SaaS, ठीक है। सपोज आपको गेम खेलना है, बड़े बड़े गेम खेलने हैं, जीटीए या जो भी वर्ल्ड में बड़े बड़े गेम है वो खेलने हैं, बट अब इतने बड़े बड़े गेम खेलने के लिए आपको उतना अच्छा पीसी भी होना चाहिए, उतना अच्छा प्रोसेसर होना चाहिए, राइट। दो तीन लाख का आपके पास क्या होना चाहिए, एक प्रॉपर सीपीयू होना चाहिए, मॉनिटर अच्छा वाला होना चाहिए, राइट। उसके बाद उस गेम का लाइसेंस खरीदने के लिए भी अच्छे खासे पैसे लगते हैं। अब सपोज इतना बड़ा, इतना सारा पैसा आपके पास नहीं है तो आप क्या कर सकते हो, software as a service use कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे क्या होता है कि ये जो गेम्स होते हैं या जो भी सॉफ्टवेयर होते हैं वो सब आपको एज अ क्लाउड के थ्रू मिलते हैं, राइट। वहाँ पे क्या कर सकते हो, आपको आपका अगर सपोज लैपटॉप में बहुत कम रैम है, गेम खेलने लायक नहीं है, फिर भी आप वहाँ पे गेम खेल सकते हो, क्योंकि वो सब जो सॉफ्टवेयर होते हैं वो किसका रैम यूज़ करते हैं, जो भी क्लाउड में मशीन्स होती हैं, जो क्लाउड के सर्वर्स होते हैं उनका यूज़ करते हैं, आपका नहीं यूज़ करते। आपको सिर्फ क्या करना है, इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट करना है और खेलना है, ऑलराइट। तो यहाँ पे Software as a service में आपको अगर कोई सॉफ्टवेयर, बड़े बड़े सॉफ्टवेयर का यूज़ करना है बट आपके उतने पैसे नहीं, तो आप Software as a service use कर सकते हो, मतलब रेंट पे आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे आपको खुद का मशीन और खुद का लाइसेंस लेने की जरूरत नहीं है, आप जब तक यूज़ करोगे और जित, जितना यूज़ करोगे बस उतना आपको पे कर रहा है, ऑलराइट। और ये सब किसके थ्रू यूज़ किया जाता है, वेब वेब के थ्रू और या फिर एपीआईज के थ्रू, एप्लीकेशन प्रोग्रामिंग इंटरफेस बोलते हैं। इसके भी की फीचर ऑलमोस्ट सेम रहेंगे। You do not have to manage, install and upgrade software. जैसे आपका जो गेम है आपके अगर लैपटॉप या आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल रहेगा तो आपको उसका लाइसेंस बार बार अपग्रेड करना पड़ेगा, राइट, उसको मैनेज करना पड़ेगा। बट यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना है, ये सब काम किसका है, क्लाउड प्रोवाइडर का है। Okay, SaaS pro SaaS provider manage, ये सब SaaS प्रोवाइडर मैनेज करता है। Data is secure in the cloud, अब सब कुछ डेटा क्लाउड पे है तो उनका अलग अलग सर्वर्स होंगे जो बैकअप लेके रखते हैं, तो क्लाउड पे आपका डेटा लॉस होने के चांसेस बहुत कम है, ठीक है। कुछ भी इक्विपमेंट फेल होता है या कुछ भी होता है तो उनका ये जिम्मेदारी है कि वो उसको ठीक करें, ठीक है। रिसोर्स कैन बी स्केलेबल, आपको कितना ज़रूरत है उसके हिसाब से उसको स्केल किया जा सकता है, ठीक है। जैसे आपको गेम खेल रहे हो बट आपका, आपको लग रहा है जो रैम कम है या फिर ग्राफिक्स कम लग रहा है, तो वो सब चीज़ आप अपने डिमांड के हिसाब से बढ़वा सकते हो। Accessible from almost any internet connected device, यानी कि अगर कोई भी डिवाइस में इंटरनेट कनेक्टेड है तो आप किसी भी डिवाइस में उसको एक्सेस कर सकते हो, ठीक है। For example Google G suite, जैसे जी मेल एंड ऑल है, ये सब चीज़ें आप कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो। गिटहब, सैप, स्लैक, ड्रॉप बॉक्स, तो ये सारी चीज़ें, या फिर अपने मन से अगर आपके दिमाग में कोई एग्जाम्पल आता है तो वो भी लिख सकते हो। ऑलराइट, तो ये थे आपके models of cloud computing. Next is types of cloud computing. याद रखना दोनों में डिफरेंस है।
मॉडल्स एंड टाइप्स में डिफरेंस है, तो गलती मत करना, बहुत सारे स्टूडेंट गलती करके आते हैं। तो देखो टाइप्स में क्या क्या आते हैं, तीन टाइप आता है। एक होता है पब्लिक, पब्लिक आता है, प्राइवेट आता है और हाइब्रिड आता है। तो पब्लिक, Public Cloud क्या होता है, ये बहुत सारे यूजर्स एक साथ ही एक्सेस करते हैं, ठीक है। ये पब्लिकली अवेलेबल होता है सबके लिए, जो पैसा देगा वो यूज करेगा। नेक्स्ट इसका बेनिफिट है, ये इफिशिएंट होता है और इनएक्सपेंसिव होता है, क्योंकि बहुत लोग एक साथ यूज करते हैं, राइट। तो ये ज़्यादा एफिशिएंट होता है और एक्सपेंसिव भी कम होता है, राइट, क्योंकि बहुत सारे लोग एक साथ सर्विसेज होते हैं, तो ये जो सर्विस प्रोवाइडर है उसको ज़्यादा फायदा होता है, तो कम दाम में भी लोगों को ये अवेलेबल करा सकता है, ठीक है। जैसे कि वापस से अमेजॉन या A W S, Microsoft Azure, Google Cloud, alright. Next is private cloud. अब Private Cloud जो होता है ना, ये सबके लिए पब्लिकली अवेलेबल नहीं होता है। ये क्या होता है, मोस्टली कोई एक कंपनी के अंडर में होता है या फिर कोई भी ऑर्गेनाइजेशन के अंडर में काम होता है, ठीक है। जो उस ऑर्गेनाइजेशन में काम करता है, जो कंपनी में काम करता है, उन लोग के लिए सिर्फ अवेलेबल होता है, ठीक है। इसमें ऐसा क्यों होता है, क्योंकि बहुत सारे बैंक्स होते हैं या फाइनेंशियल फाइनेंस बेस्ड कंपनीज होती हैं, उनका डेटा ना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बहुत ही क्रूशियल डेटा होता है जो पब्लिकली शेयर नहीं किया जा सकता। तो अगर Public Cloud यूज़ करेंगे तो थोड़ा सिक्योर नहीं रहता, उसको हैक करना ना बहुत ईजी होता है, इसलिए Private Cloud यूज़ किया जाता है बहुत, अगर वहाँ पे डेटा बहुत सेंसिटिव है। Alright, data is protected behind the firewall. तो यहाँ पे Private Cloud में ना एक फायरवॉल होता है, उसके थ्रू डेटा प्रोटेक्ट होता है। Alright, enhance security and privacy. इसमें ऑब्वियसली Private Cloud है, पब्लिकली अवेलेबल नहीं है, सिर्फ ऑर्गेनाइजेशन के यूजर्स को ही अवेलेबल है, तो ये ज़्यादा प्रोटेक्टेड होता है और उसकी प्राइवेसी ज़्यादा होती है, ठीक है। अब Hybrid Cloud क्या है, Hybrid Cloud ये दोनों का मिक्सर है, पब्लिक और प्राइवेट दोनों का मिक्सर है, ठीक है। क्यों ऐसा यूज़ किया जाता है, क्योंकि जो Private Cloud होता है ना थोड़ा ज़्यादा महंगा होता है, ऑलराइट। तो इसके लिए क्या होता है, अगर जो कंपनी होती है वो दोनों Hybrid Cloud यूज़ करती है, तो इसमें क्या होता है, जो डेटा सेंसिटिव नहीं होता है उसको लोग Public Cloud में रखते हैं, और जो डेटा सेंसिटिव होता है उसको हम लोग Private Cloud में रखते हैं, ठीक है, ताकि जो Private Cloud से यूज़ करेंगे तो ज़्यादा महंगा पड़ेगा, ऑलराइट। और जो Hybrid Cloud होता है ज़्यादा फ्लेक्सिबल होता है, क्योंकि आपके पास दोनों क्लाउड है, पब्लिक प्राइवेट, तो आप डिसाइड कर सकते हो कि डेटा सेंसिटिव नहीं है तो उसको Public Cloud में रख दो, ऑलराइट। अब बेनिफिट्स ऑफ Cloud Computing, अब अब तक तो आपको समझ में आ गया रहेगा कि बेनिफिट क्या हो गए। कॉस्ट सेविंग, ऑब्वियसली आप पूरा Infrastructure, पूरा सॉफ्टवेयर या फिर पूरा प्लेटफॉर्म खुद से बिल्ड नहीं कर रहे हो, आप सिर्फ यूज कर रहे हो, राइट। इसलिए यहाँ पे आपका जो कॉस्ट है वो बचता है, राइट। जैसे कि मैंने रेंट वाला एग्जांपल दिया था कि आप पूरा घर नहीं खरीद रहे हो, घर खरीदोगे तो आपको ज़्यादा महंगा पड़ेगा, घर का सारा सामान एक साथ खरीदोगे तो बहुत महंगा पड़ेगा, आप रेंट पे लोगे तो ज़्यादा सस्ता पड़ेगा, ठीक है। रिलायबल, रिलायबल इसलिए होता है क्योंकि यहाँ पे आपको मेंटेन करने की जरूरत नहीं पड़ती है, ये सब मेंटेनेंस और बैकअप लेने का काम किसका है, क्लाउड प्रोवाइडर का है।
मोबिलिटी यानी कि आप कहीं से भी एक्सेस कर सकते हो। अगर आपके डिवाइस में इंटरनेट है तो आप कहीं से भी, प्लेटफॉर्म हो या सॉफ्टवेयर हो या Infrastructure हो, कहीं से भी कभी भी एक्सेस कर सकते हो। ऑलराइट, तो ये था आपका Cloud Computing. नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। आई होप आपको Cloud Computing समझ में आ गया रहेगा। अगर आपको और इंटरेस्ट है Cloud Computing में तो आप इंटरनेट पे जाके सीख सकते हो और यूट्यूब पे भी बहुत सारे ट्यूटोरियल वीडियोस आपको मिल जाएंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा रहेगा, तो इसके लिए एक लाइक तो बनता है। कुछ भी डाउट हो, कुछ भी प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में मेंशन करो या फिर मेरे सोशल मीडिया हैंडल से के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, वहाँ पे भी आप मुझे डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल देन बाय बाय।